नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, WCL nagpur क्षेत्र अंतर्गत गोंडेगांव कोयले की खदान है। उस खदान में 2 नवंबर को सुबह 8 से 9 बजे के बीच में एक ट्रक पलट गई। ये ट्रक सपरा ट्रांसपोर्ट का था और ये अदानी के लिए ट्रक भर रही थी। लगभग 30 से 32 टन कोयला इसमें था और ये गाड़ी वहाँ पलट गई। गाड़ी पलट गई ये अलग पार्ट है, लेकिन जहाँ से कोयला भर, भरा जा रहा था और जहाँ पे गाड़ी पलटी ये अवैध था, क्योंकि 4 नंबर यार्ड से कोयला भरा जा रहा था, जो कि 4 नंबर यार्ड में कोयला नहीं भर, भरना है ऐसा रूल है, लेकिन इसके बावजूद WCL के नियमों को उल्लंघन करके सपरा ट्रांसपोर्ट अपने मनमर्जी के हिसाब से वेकोली में कार्य करती है, ऐसा ही प्रतीत होता है। पोकलेन मशीन और पेलोडर मिलकर उस ट्रॉली को खड़ा किया, उसके बाद उसे निकालने की कोशिश की गई, वो ट्रॉली दोबारा पलट गई। अब सवाल ये उठता है कि पहले उन्होंने फिर मुंडा निकाल दिया, मुंडा निकाला तो सूत्र बताते हैं कि उससे भी कांटा नहीं किया गया, जबकि रूल ऐसा है कि कोई भी गाड़ी खाली हो या भरी हो, आए या जाए तो बिना वजन किए ना अंदर जा सकती है ना बाहर आ सकती है, लेकिन यहाँ पे इस नियम का भी उल्लंघन किया गया। उसके बाद जब ट्रॉली निकाला जा रहा था तो ट्रॉली में लगभग 5 से 7 टन कोयला ट्रॉली में बचा हुआ था। इसको भी बिना वजन किए कांटे के बाजू से, वजन का जो कांटा होता है उसके कांटे के बाजू से प्राइवेट क्रेन द्वारा इसे लेके जाया गया। भाई इसको वजन क्यों नहीं किया गया, एक बड़ा सवाल है, क्योंकि उसके अंदर तो कोयला था। इस जैसे ही उन्होंने चेक पोस्ट क्रॉस किया वैसे ही सबेरिया जी को दिखा कि ट्राले के अंदर तो कोयला भरा हुआ है, तो सबेरिया जी ने तुरंत फ़ोन लगाया इधर उधर और गाड़ी को रुकवाया और चेक पोस्ट के बाहर उस कोयले को खाली कराया गया। यानी कि ये माना जा सकता है कि ये जो कुछ भी गाड़ी पलटी हुई इसमें एक तो बिना परमिशन का वो काम कर रहे थे और अवैध तरीके से काम कर रहे थे, 4 नंबर यार्ड से भरना नहीं था। दूसरी बात कि 5 से 7 टन कोयले की चोरी एक तरीके से की जा रही थी क्या, यो इसीलिए बिना कांटे के इसको लेके जा रही थी और चेक पोस्ट के बाहर उसे गिराना पड़ा। एक बड़ा सवाल उठता है, यानी कि सवाल सपरा ट्रांसपोर्ट पर उठता है। दोस्तों कुछ चीज़ें इसमें है जो अभी भी आ, सामने आने की है और हम जल्द लेकर आएंगे और आपको बताएंगे भी। ये भी सूत्र बताते हैं कि अदानी के तरफ से शिफ्ट वाइज हर शिफ्ट में अलग अलग लोग आते हैं और 3 शिफ्ट में 3 लोग आते हैं और अपने हिसाब से यहाँ पे माल उन्होंने यानी कि कोयला वो भरवाते हैं। उनकी क्या ज़रूरत है, ये भी एक बड़ा सवाल है। क्या उन्हें वेकोली को अपना निजी संपत्ति समझ के रखे हैं इन लोगों ने सपरा ट्रांसपोर्ट के माध्यम से, ये भी एक बड़ा सवाल है। दोस्तों कोई भी गाड़ी खदान में अगर ब्रेकडाउन होती है तो उसे कांटा पे बिना कैंसिल किए नहीं लेके जा सकते हैं, लेकिन कांटे मशीन पे तो छोड़िए, कैंसिल तो छोड़िए, इन्होंने कांटे पे लेकर ही नहीं आए और पीछे के रास्ते से जो जबकि पाँच सात टन कोयले के साथ में निकालने की उन्होंने कोशिश किया ट्राला को प्राइवेट क्रेन से। पता नहीं प्राइवेट ट्रेन क्रेन की इनके पास में परमिशन थी या नहीं, इसकी सारी जानकारी हम आप तक लेकर आएंगे अगले एपिसोड में। लेकिन इससे एक चीज़ ये समझ में आती है, सपरा ट्रांसपोर्ट का डीओ हंड्रेड एम एम कोयले का है जो कि क्रश कोयले को लेके जाना है, लेकिन क्रश कोयले को ना लेकर जाकर ये स्टीम कोयला लेकर जा रहे थे। ये पूरी तरह से इलीगल है। एलिगेशंस उठते हैं, सवाल उठते हैं, इस पे उचित कार्रवाई की मांग की गई है और युवा सेना द्वारा इस पे तीव्र आंदोलन का इशारा किया गया है कि अगर सपरा ट्रांसपोर्ट को के ऊपर कार्रवाई नहीं होती है तो तीव्र आंदोलन किया जाएगा। दोस्तों, इसमें ऐसा भी हो सकता है कि नोडल ऑफिसर की मिली भगत रही होगी, कुछ न कुछ ऑफिसर भी जो फील्ड में काम करते हैं उनकी मिली भगत होगी, इसकी वजह से ये इतनी बड़ी हिम्मत, इतना बड़ा साहस सपरा ट्रांसपोर्ट को मिला है। और चार नंबर जहाँ से अवैध तरीके से कोयला भरा गया वहाँ पे सीसीटीवी फुटेज नहीं है, ऐसा सूत्र बताते हैं, क्योंकि उस जगह से तो कोयला किसी को भरना ही नहीं है, लेकिन बावजूद उसके भरा गया। अब जब वहाँ से कोयला नहीं भरना है तो वहाँ सीसीटीवी की आवश्यकता क्या है, इसीलिए शायद वहाँ सीसीटीवी ठीक तरीके से नहीं है। लेकिन ये सब का उल्लंघन करके सपरा ट्रांसपोर्ट ने जिस तरीके से ये कार्य किया है, ये अपने आप में एक सवाल है। इस पे इंक्वायरी होनी चाहिए और सपरा ट्रांसपोर्ट के ऊपर कार्रवाई होनी ही चाहिए, क्योंकि वेकोली सपरा ट्रांसपोर्ट का एक निजी संपत्ति नहीं है, ये सरकार की संपत्ति और सरकार की संपत्ति हमारी और आपकी संपत्ति होती है। तो इसे सरकार की संपत्ति समझना चाहिए, इसको निजी संपत्ति समझ के कार्य नहीं करना चाहिए। आने वाले समय में देखते हैं कि सपरा ट्रांसपोर्ट पे क्या कार्रवाई होती है और इसमें जो फील्ड में जो ऑफिसर्स मिल के मिली भगत से काम कर रहे थे सपरा ट्रांसपोर्ट के साथ में, उनके ऊपर भी क्या कार्रवाई होती है आने वाले समय में हम जरूर देखेंगे और बताएंगे कि सपरा ट्रांसपोर्ट का सिर्फ गोंडेगांव में ही नहीं बल्कि कुछ समय पहले उमरेड में भी कुछ अनैतिक कृत्य कार्य किए गए हैं, उसकी, उसका भी खुलासा हम फिर से करेंगे कि आखिर क्यों ऐसा बार-बार किया जा रहा है। WCL की मिली भगत से, कुछ फील्ड के ऑफिसरों की मिली भगत से आखिर ऐसा कब तक चलता रहेगा और सपरा ट्रांसपोर्ट के इस तरीके से असंवैधानिक और अनैतिक कार्यों पर लगाम कब लगेगा, एक बड़ा सवाल है। आप देखते रहें INBCN NEWS अपने दोस्त वीर सिंह के साथ।